नमस्कार दोस्तों, job updates यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि हमने पीजीसीआईएल के पिछले वीडियो में बताया था कि पीजीसीआईएल की तरफ से 425 पोस्ट की वैकेंसी आने वाली है, जिसका हमने पेपर के दो न्यूज़पेपर, एक हिंदी न्यूज़पेपर और इंग्लिश न्यूज़पेपर में आई एडवर्टाइजमेंट के थ्रू आप लोगों को बता दिया था। अभी पीजीसीआईएल का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया है, तो चलिए हम फुल नोटिफिकेशन डाउनलोड करके एक बार डिटेल्स में देख लेते हैं कंप्लीट अपडेट्स के साथ। यहाँ पे इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और सिविल के छात्रों के लिए वैकेंसी दी गई है। वीडियो को स्टॉप करके देख लीजिए। Three year full time diploma चाहिए। यदि आप बीटेक, बीई, एमटेक, एमई वगैरह किए हैं तो आप इस फॉर्म को मत अप्लाई करिएगा, आप फाइनल स्टेज में रिजेक्ट कर दिए जाएंगे। यदि आप छुपा कर सेलेक्ट भी हो जाते हैं तो जैसे ही पीजीसीआईएल को पता चलता है कि आप बीटेक पास आउट करके आए हैं, तो भी आप किसी भी स्टेज पे आपको वो जॉब से रिजेक्ट कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो बीटेक एमटेक करने वाले छात्र इस फॉर्म को ना अप्लाई करें, चाहे आप लेटरल एंट्री के थ्रू ही क्यों ना बीटेक किए हों। बात कर लेते हैं वैकेंसी की, तो यहाँ पे रीजन वाइज देखेंगे। एनआर फर्स्ट में electricalengineering और civilengineering की वैकेंसी, electricalengineering की इकहत्तर पोस्ट है और वहीं पे civilengineering के यहाँ पे चौदह पोस्ट दिया गया है। एनआर सेकंड की बात करें तो इलेक्ट्रिकल के लिए बारह, सिविल के लिए तीन, एनआर थर्ड में इलेक्ट्रिकल के लिए बयालीस और सिविल के लिए आठ, एनआर ई आर फर्स्ट में इलेक्ट्रिकल के लिए तीस, सिविल के लिए पाँच, ई आर सेकंड में इलेक्ट्रिकल के लिए सोलह, सिविल के लिए चार। ऐसे ही एन ई आर में इलेक्ट्रिकल के लिए बारह, सिविल के लिए तीन और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए दो। एस आर वन में इलेक्ट्रिकल के लिए अड़तीस, सिविल के लिए सात और इलेक्ट्रॉनिक्स या कम्युनिकेशन वालों के लिए दो। ऐसे ही एस आर सेकेंड में इलेक्ट्रिकल के लिए चालीस पोस्ट, सिविल के लिए पाँच, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के लिए तीन और डब्ल्यू आर फर्स्ट की बात करें तो इलेक्ट्रिकल के लिए पैंतीस, सिविल के लिए पाँच पोस्ट की वैकेंसी निकाली गई है। कैटेगरी वाइज आप वीडियो को स्टॉप करके देख लीजिएगा। डब्ल्यू आर की बात करें तो यहाँ पे डब्ल्यू आर में इलेक्ट्रिकल के लिए पैंतीस, डब्ल्यू आर सेकेंड में इलेक्ट्रिकल के लिए पैंतीस, सिविल के लिए सात, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के लिए दो, ओडिशा प्रोजेक्ट के लिए इलेक्ट्रिकल के लिए आठ, civilengineering के लिए तीन। ऐसे ही कॉरपोरेट सेंटर की बात करें तो इलेक्ट्रिकल के लिए पाँच, civilengineering के लिए चार और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के लिए चार पोस्ट, यानी टोटल यहाँ पे चार सौ पच्चीस पोस्ट की वैकेंसी जारी की गई है। बात कर लेते हैं कंपनसेशन की, तो जब आप ज्वाइन करेंगे, सेलेक्ट होंगे, तो आपको सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ स्टाइपेंड के रूप में दिया जाएगा ट्रेनिंग पीरियड में। और जैसे ही आपका ट्रेनिंग पीरियड कंप्लीट होगा, आपको बेसिक पे पच्चीस हज़ार से स्टार्ट होगी और एक लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये तक आपको जाएगी। आपको सुपरवाइजर का पोस्ट दिया जाएगा, यानी जूनियर इंजीनियर ग्रेड फोर्थ में आपको सुपरवाइजरी कैटेगरी फर्स्ट आपको प्रोवाइड की जाएगी, जहां पे Salary पच्चीस हज़ार से एक लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये तक होने वाली है। यदि आप PGCIL की Salary से रिलेटेड जानकारी चाहते हैं तो उसका वीडियो हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे। हमने इस पर कंप्लीट वीडियो बना दिया है। कोई भी डाउट हो वर्क से रिलेटेड, Salary से रिलेटेड, तो आप मैसेज कर सकते हैं। इस बार यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि one by fourth negative marking रखा गया है। इसके पहले one by third negative marking रहती थी, अभी one by fourth negative marking अब PGCIL के द्वारा द्वारा कर दिया गया है। तो ये एक अच्छी खबर है। बात करें यूआर के लिए तो मिनिमम तीस परसेंट मार्क्स पार्ट फर्स्ट में और पार्ट सेकंड में चालीस परसेंट मार्क्स आपको लाना है। ऐसे ही अदर रिजर्व वैकेंसी की बात करें तो पच्चीस percent minimum marks part first and second में सेपरेटली चाहिए। पार्ट सेकंड में यहाँ पे थर्टी परसेंट मार्क्स की रिक्वायरमेंट है अदर रिजर्व कैटेगरी के लिए। कुछ बच्चे पिछली बार ऐसा था कि ओवरऑल उनकी परसेंटेज हाई थी, लेकिन किसी एक पार्ट में वो मिनिमम क्वालिफाई नहीं करने की वजह से डिस्क्वालीफाई हो गए थे, तो उनको थोड़ा कंफ्यूजन था, वो इस पर ध्यान दे देंगे। इस वैकेंसी के लिए एप्लीकेशन फीस के रूप में तीन सौ रुपये चार्ज किया जा रहा है और अप्लाई कैसे करना है उसका सीधा डिटेल्स यहाँ पे दिख रहा है। एक तारीख से ये वैकेंसी स्टार्ट हो रही है। आप PGCIL के ऑफिशियल वेबसाइट से डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं या फिर अप्लाई करने का लिंक अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप वहां से जाके डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे सबसे मेन पॉइंट पे आते हैं कि सर्विस एग्रीमेंट Bond कराती है PGCIL। जैसे कि ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और जनरल के लिए एक लाख पच्चीस हज़ार का आपका Bond रहने वाला है। वहीं एस सी एस सॉरी दो लाख पचास हज़ार का Bond रहेगा ओबीसी, जनरल, ईडब्ल्यूएस के लिए और एक लाख पच्चीस हज़ार का Bond रहेगा S C S T P W D candidate के लिए। और ये तीन साल के लिए Bond रहने वाली है। यहाँ पे सबसे बड़ी बात ध्यान दीजिएगा कि आपका Probation period तीन साल का है। यदि आप तीन साल से पहले छोड़ देते हैं तो आपसे ओबीसी के कैंडिडेट हैं तो दो सौ पचा दो लाख पचास हज़ार और S C S T P W D के हैं तो फिर आपको एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये Bond के रूप में लिया जाएगा। और इस तीन साल में Probation period में आपको स्टाइपेंड के रूप में सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये ही प्रोवाइड किया जाएगा। इसके अलावा कोई भी व्यवस्था आपके लिए नहीं दी जाएगी। बाकी इस वैकेंसी से रिलेटेड कोई भी क्यूरीज है तो आप कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं। लास्ट में एक बार फिर आपको बता दें कि एक नौ दो हज़ार तेईस से फॉर्म स्टार्ट हो रहा है और तेईस नौ दो हज़ार तेईस तक इसका एंड डेट है। तब तक आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर लीजिए। एप्लीकेशन फीस के रूप में तीन सौ रुपये चार्ज किया जाएगा। Salary से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में मैसेज करिएगा। हमने इससे स्टाइपेंड ट्रेनिंग में कितनी Salary मिलती है उसका वीडियो हमने बना दिया है, उसको हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे। फुल Salary और एकोमोडेशन और कौन कौन सी आपको पर्क अलाउंस वगैरह मिलती है उससे रिलेटेड जानकारी चाहिए तो भी आप हमको कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए हमारे सभी छात्रों का बहुत बहुत धन्यवाद।